तो गाइस इस वाली वीडियो में हम लोग कवर करने वाले बहुत ही सारी अपडेट्स के बारे में और हम लोग वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं Brock Lesner से। क्या क्या Brock Lesner WWE में फिर से कभी चैंपियन बन पाएंगे? WWE में क्या उनका वापस से एक टाइटल रेन देखने को मिलेगा? और बात करेंगे हम लोग CM Punk and Seth Rollins के मैच से जुड़े एक मैसिव अपडेट के बारे में। तो वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं, लेकिन उससे पहले तुम लोग यहाँ तक वीडियो देख चुके हो तो एक लाइक भी कर देना और चैनल पर नए लोग आए हैं अगर कोई तो सब्सक्राइब भी कर देना। चलो हम लोग वीडियो के टॉपिक पे चलते हैं और हमारा पहला टॉपिक जो है वो है Brock Lesner क्या वापस से WWE चैंपियनशिप जीत सकते हैं। लेकिन इसको जानने से पहले तुम लोग को मैं एक चीज क्लियर कर दूं, ये कोई अपडेट नहीं है, मैं आप लोग को अपने तरफ से बता रहा हूँ क्योंकि एक कमेंट आया था जिसमें बताया गया था कि यार Brock Lesner क्या वापस से WWE चैंपियन बन पाएंगे। तो उस कमेंट को अगर पिक करते हुए मैं आपको बता रहा हूँ, देखो Brock Lesner वापस से WWE तो छोड़ो, आप लोग के इंटरकॉन्टिनेंटल या फिर यूनाइटेड स्टेट्स चैंपियनशिप भी नहीं जीत सकते और ना ही वर्ल्ड हेवीवेट चैंपियनशिप। यानी कि Brock Lesner अब कोई भी चैंपियनशिप पिक्चर पे नहीं जाएंगे। Brock Lesner ने ऑलरेडी ये चीज़ बता दी, चैंपियनशिप से वो ऊपर जा चुके हैं, वो लेजेंड के स्टेटस अब वो रखते, चैंपियनशिप अब उनके लिए इतने मायने नहीं रखता। और जिन लोगों का ये डाउट था कि Brock Lesner क्या वापस से चैंपियनशिप जीत सकते, तो उन लोगों को ये चीज़ क्लियर हो गई कि अब Brock Lesner चैंपियनशिप के पीछे नहीं भागेंगे और अब चैंपियनशिप से वो बहुत आगे निकल चुके हैं। तो ये बातें Brock Lesner ने खुद से कही है और आप लोग मानोगे नहीं यार, Brock Lesner की बातों में बिल्कुल दम है। Brock Lesner ने मतलब जो भी चीज़ें बोली बिल्कुल सच बोली है। आप लोग खुद देखो यार, चैंपियनशिप को Brock Lesnar की जरूरत है, ना कि Brock Lesnar को चैंपियनशिप की। और हाँ, साथ ही में तुम लोग को एक और चीज बताना था, एक गुड न्यूज है, रॉयल रंबल में Brock Lesnar के चांसेस बहुत ही ज्यादा हंड्रेड परसेंट श्योर हो जाओ Brock Lesnar के लिए रॉयल रंबल में तुम लोग को ब्रॉक देखने को मिलेंगे। तो चलो अब इनकी अपडेट के बारे में बात हो गई, अब बात करते हैं जॉन सीना के बारे में। अब देखिए इनको लेके ये अपडेट है, मैंने तुम लोगों से थोड़े दिन पहले बोला था एक वीडियो में कि जॉन सीना का Return जो होगा वो रेसलमेनिया में होगा, ना कि रॉयल रंबल में। तो ये आने वाले टाइम में मैंने तुम लोगों से ये भी कहा था कि इस अपडेट को कंफर्म होने दो, अगर पता लगता है कि जॉन सीना रॉयल रंबल में आएंगे फिर रेसलमेनिया में, आगे जो चीजें सामने निकल के आएगी उसके बाद ही मैं तुम लोगों को कुछ बताऊंगा। तो अब I think अब मेरे को बताने का टाइम आ चुका है। देखो जॉन सीना शायद से रॉयल रंबल में नहीं आएंगे और ये अपडेट कहीं ना कहीं सही निकलती है। WWE के पास शायद से जॉन सीना को लेकर कोई प्लान्स ही नहीं थे, इसीलिए अभी तक जॉन सीना को WWE ने कहीं भी मेंशन नहीं करा। अगर कहीं पे भी WWE मेंशन करती तब हमें समझ में आता कि हाँ जॉन सीना आ भी सकते हैं रॉयल रंबल में, लेकिन अब मेरे को ऐसा लगता है कि वो रिपोर्ट हंड्रेड परसेंट ट्रू है। और यहाँ पे फिर ये भी पता लगता है कि हाँ रॉयल रंबल में WWE जॉन सीना को नहीं लाने वाली। तो जॉन सीना के फैंस होप मत रखना रॉयल रंबल में कि जॉन सीना तुम लोग को देखने को मिलेंगे। ओके चलो अब हम लोग अपनी यहाँ पे अगली अपडेट की तरफ चलते हैं और ये जुड़ी है निक एल्डिस को लेकर। निक एल्डिस से जुड़ी ये आप लोग को अपडेट सुनना काफी इंपॉर्टेंट है क्योंकि निक एल्डिस जो है वो अभी इन रिंग एक्शन में आने वाले। अब ब्लड लाइन से तो ये पंगा ले ही चुके हैं, तो WWE काफी ज्यादा इंटरेस्टेड रह गई कि रोमन और इनकी फ्यूड करवाने के लिए, इसीलिए WWE काफी ज्यादा प्लान कर रही है निक एल्डिस को इन रिंग एक्शन में लाने के लिए। तो यस, तुम लोग निक एल्डिस को एज अ जनरल मैनेजर देखते हो, लेकिन हो सकता है तुम लोग इनको फाइट भी करते हुए देखो। तो इनको लेके आप लोग के क्या थॉट्स है यार कमेंट सेक्शन में लिख के बताओ और इस वीडियो को लाइक भी करके बताना, ठीक है ना। क्या निक एल्डिस को तुम लोग देखना चाहते हो? बाय the way ये वीडियो यहाँ तक थी, इस वीडियो को लाइक कर देना अगेन। और चलो गाइस इसी के साथ मैं मिलता हूँ आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो में।